दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि आप एक नए पीवीसी pan card के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो। और आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको जो पीवीसी pan card बनाना सिखाने वाले हैं, इस pan card के अंदर आप अपनी लेटेस्ट फ़ोटो को प्रिंट करा सकते हो, साथ ही में अपने डिजिटल सिग्नेचर्स को भी प्रिंट कर सकते हो और साथ ही में आप अपने फादर्स नेम को भी यहाँ पर प्रिंट कर सकते हो। और अभी आपको यहाँ पर साइड में हमारा एक pan card देखने के लिए मिल रहा होगा। दोस्तों, ये pan card हमने सेम इसी प्रोसेस से रिसेंटली अभी बनवाया है और यहाँ पर आप इस pan card पर देख सकते हो कि हमारी लेटेस्ट फ़ोटो भी प्रिंट है, साथ ही में हमारे डिजिटल सिग्नेचर्स भी प्रिंट है और यहाँ पर हमारा फादर्स नेम भी हमें देखने के लिए मिल रहा है। तो अभी आपका जो pan card है वो भी कुछ इस तरीके का ही बनेगा। बाकी चलिए अब बिना किसी देरी के हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, pan card के लिए अप्लाई करने के लिए आपको क्रोम ब्राउज़र के अंदर N S D L PAN card apply यहाँ पर आपको टाइप करके सिंपली सर्च कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने सबसे ऊपर में pan card की ऑफिशियल वेबसाइट आपको देखने के लिए मिल जाती है। आपको इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है और फिर देखिए यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा, जहां पर कि अगर आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपके सामने आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा एप्लीकेशन टाइप का। सिंपली आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको न्यू pan card बनाना है, इसीलिए आपको यहाँ पर new PAN Indian citizen form 49A वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना होगा। फिर यहाँ पर आपको कैटेगरी वाले ऑप्शन के अंदर इंडिविजुअल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है और फिर यहाँ से आपको एप्लीकेंट इंफॉर्मेशन को फिल करना होता है, जिसमें कि आपको सबसे पहले तो टाइटल को एंटर करना होगा। फिर यहाँ पर आपको लास्ट नेम एंटर करने के लिए कहा जाता है, तो यहाँ पर आपको इस वाले सेक्शन के अंदर लास्ट नेम को एंटर कर देना है और यहाँ पर फिर आपको इस वाले सेक्शन के अंदर फर्स्ट नेम और यहाँ पर इससे नीचे वाले में मिडल नेम आपको यहाँ पर एंटर कर देना होगा। फिर यहाँ पर आपसे नीचे में डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के लिए कहा जाता है, तो यहाँ पर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को एंटर कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपसे ईमेल आईडी एंटर करने के लिए कहा जाता है और इसके नीचे में आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना होगा। और फिर ये सारी डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ से नीचे से टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट कर लेना होगा और यहाँ पर आपको नीचे में कैप्चा लिखा हुआ देखने के लिए मिलता है, आपको इस कैप्चा को इस बॉक्स के अंदर एंटर कर देना होगा और फिर नीचे से आपको यहाँ से सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इस डिटेल्स को सबमिट कर देना है। और फिर देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का एक इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा और यहाँ पर आपको एक टोकन नंबर देखने के लिए मिलता है। दोस्तों, इस टोकन नंबर की मदद से अगर आप इस एप्लीकेशन को फिल करते वक्त कहीं पर भी एग्जिट हो जाते हो तो आप इसी टोकन नंबर की मदद से फिर से उसी सेम एप्लीकेशन को कंटिन्यू कर सकते हो। साथ ही में फ्यूचर में आप अपने pan card के स्टेटस को भी इसी टोकन नंबर की मदद से ट्रैक कर पाओगे, इसीलिए इस टोकन नंबर को आप कहीं पर भी नोट डाउन करके रख लीजिएगा। और फिर देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है कंटिन्यू विद एप्लीकेशन फॉर्म।
सिंपली आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। और फिर देखिए यहाँ पर आपके सामने आपको तीन ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे। इन तीन ऑप्शंस में से आपको यहाँ पर दूसरे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना होगा। इस दूसरे वाले ऑप्शन का मतलब ये है कि यहाँ पर आप जो भी अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करोगे वो आप स्कैन फॉर्मेट में अपलोड करोगे, यानी कि पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करोगे। जैसे कि अगर आप यहाँ पर अपना सिग्नेचर अपलोड करना चाहते हो तो वो आप यहाँ पर सिंपली पीडीएफ फॉर्मेट में या फिर जेपीजी फॉर्मेट में स्कैन करके अपलोड कर सकते हो। और साथ ही में यहाँ पर आप अपनी फोटो को भी इसी वेबसाइट के अंदर अपलोड कर सकते हो, यानी कि आपको अपने डॉक्यूमेंट्स किसी को पोस्टल एड्रेस पे शेयर नहीं करने होंगे। आपको यहाँ पर सिंपली अपने इस वेबसाइट के अंदर डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना होगा अगर आप इस सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हो तो। और फिर यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आपको जो फिजिकल pan card है वो चाहिए या फिर नहीं चाहिए, तो यहाँ पर आपको येस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है अगर आपको यहाँ पर फिजिकल pan card की जरूरत है तो। उसके बाद फिर यहाँ पर आपसे आपके आधार कार्ड की लास्ट की फोर डिजिट एंटर करने के लिए कहा जाता है, तो यहाँ पर आपको इस बॉक्स के अंदर अपने आधार कार्ड की लास्ट की फोर डिजिट्स को यहाँ पर एंटर कर देना। और फिर दोस्तों यहाँ पर आपको अपना फुल नेम जो कि आपके आधार कार्ड के अंदर है वही सेम नेम आपको यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर एंटर करना होगा। और बाकी की जो आपकी यहाँ पर डिटेल्स है वो आपने जो पहले फिल की थी वो यहाँ पर आपको ऑटोमेटिकली एंटर हुई देखने के लिए मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको नीचे में थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक जेंडर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। इस जेंडर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यहाँ से अपने जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। और फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है कुछ इस टाइप का। इस ऑप्शन का मतलब ये है कि अगर आपका कोई दूसरा नाम है जो कि आप pan card के अंदर प्रिंट कराना चाहते हो तो आप यहाँ पर येस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हो, वरना आप इस वाले ऑप्शन के अंदर नो ही रहने दीजिएगा। और फिर दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है डिटेल ऑफ पेरेंट का। इस ऑप्शन के अंदर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है येस और नो का। इस वाले ऑप्शन का मतलब यह है कि दोस्तों अगर आप सिंगल पेरेंट चिल्ड्रन हो तो यहाँ पर आपको येस वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट कर देना है, यानी कि अगर आप अपने मदर का नाम pan card पे प्रिंटेड चाहते हो तो यहाँ पर आप येस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो, और वरना अगर आप यहाँ पर नो वाले ऑप्शन पर रहने दोगे तो आपका जो फादर नेम है वो आपको यहाँ पर pan card के अंदर प्रिंटेड देखने के लिए मिलेगा। अब आपसे यहाँ पर आपके जो नीचे में फादर, फादर की डिटेल्स है वो यहाँ पर आपसे मांगी जाती है, जैसे कि आपके फादर का लास्ट नेम, फादर का फर्स्ट नेम एंड फादर का मिडल नेम, ये तीनों ही डिटेल्स आपको यहाँ पर एंटर कर देनी है। और अगर आप यहाँ पर अपने मदर की डिटेल्स को भी pan card के अंदर प्रिंट कराना चाहते हो तो यहाँ पर आप अपने मदर की डिटेल्स को भी एंटर कर सकते हो, जैसे कि last name, first name and middle name. और फिर लास्ट में आपसे यहाँ पर पूछा जाता है कि यहाँ पर आपको अपने pan card के अंदर किसके नेम को प्रिंट कराना है। अगर आपको यहाँ पर फादर्स नेम प्रिंट कराना है तो इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, और मदर्स नेम प्रिंट कराना है तो आपको यहाँ पर मदर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। एंड then यहाँ पर इन सभी डिटेल्स को फिल करने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों यहाँ पर आपके सामने आपसे पूछा जाता है कि आपकी सोर्स ऑफ इनकम क्या है। तो अगर आप यहाँ पर एक स्टूडेंट है और अगर आपकी कोई इनकम सोर्स नहीं है तो यहाँ पर आप सिंपली नो इनकम वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। और फिर यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आपका जो कम्युनिकेशन एड्रेस है वो आपका रेजिडेंस है या फिर आपका ऑफिस एड्रेस है। तो यहाँ पर आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। और फिर यहाँ पर आपको अपने रेजिडेंस प्रॉपर एड्रेस को एंटर करना होगा, जैसे कि flat, name, road, street, area वगैरह। यहाँ पर आपको प्रॉपर डिटेल्स को अपनी इस ऑप्शन के अंदर एंटर कर देना है। और यहाँ पर आपको कंट्री वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी कंट्री को सर्च करके यहाँ से सिलेक्ट कर लेना होगा और स्टेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आपको अपनी स्टेट को भी सिलेक्ट कर लेना होगा। और नीचे वाले ऑप्शन में यहाँ पर आपको अपने एरिया का पिन कोड एंटर करना होगा। और फिर यहाँ पर आप अगर नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपसे आपका ऑफिस एड्रेस भी मांगा जाता है। तो अगर आपके पास आपका ऑफिस एड्रेस है तो वो भी आप यहाँ पर फिल कर सकते हो, वरना आप यहाँ पर सिंपली नीचे स्क्रॉल डाउन कर सकते हो। और फिर दोस्तों यहाँ पर आपके सामने आपका telephone number and email ID की डिटेल्स मांगी जाती है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो आपको अपना कंट्री कोड सिलेक्ट कर लेना होगा। सिंपली कंट्री वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको अपनी कंट्री को सिलेक्ट करना होगा और आपका जो कोड है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो आपने स्टार्टिंग में अपने जो मोबाइल नंबर दिया था वो मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा और जो ईमेल आईडी दी थी वो ईमेल आईडी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। अगर दोनों ही चीज़ें सही हैं तो आपको इन दोनों ही ऑप्शंस को छेड़ने की जरूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है रिप्रेजेंटेटिव एससी का। इस ऑप्शन को आपको यहाँ पर तब सिलेक्ट करना है जब आपकी एज अगर 18 ईयर से कम है। अगर आपकी एज 18 ईयर से कम है तो यहाँ पर आप इस वाले ऑप्शन के अंदर येस कर दीजिएगा। फिलहाल अभी जो हम pan card बना रहे हैं उन पर्सन की एज जो है वो 18 ईयर प्लस है, तो यहाँ पर हम इस वाले ऑप्शन के अंदर नो ही रहने देते हैं।
तो अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको एक एओ कोड का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। सिंपली ये जो एओ कोड होता है ये एक टेक्निकल कोड होता है आपके एरिया का। इस एरिया कोड को सर्च करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको यहाँ पर सबसे पहले तो इंडियन सिटीजन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है और फिर यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी स्टेट को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना होगा। स्टेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आप अपनी स्टेट को सर्च भी कर सकते हैं और फिर यहाँ पर आपको अपनी सिटी को सिलेक्ट करना होगा और सिंपली आपको यहाँ से फैच वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। और फिर दोस्तों यहाँ पर आपके एरिया के जितने भी ए कोड्स हैं वो सभी कोड्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। आपको अपने एरिया के अकॉर्डिंग जो भी आपका एरिया कोड है उस वाले ऑप्शन को यहाँ से सिंपली सिलेक्ट करना होगा और नीचे स्क्रॉल डाउन करके सिंपली आपको यहाँ से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
और फिर दोस्तों यहाँ पर आपसे आपके डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करने के लिए कहा जाता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा। सिंपली आपको सिलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर अगर आप आधार सर्च करोगे तो यहाँ पर आपके सामने आधार कार्ड का भी ऑप्शन है, तो यहाँ से आप आधार कार्ड वाले ऑप्शन को सिंपली सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपसे प्रूफ ऑफ एड्रेस सिलेक्ट करने के लिए कहा जाता है। तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं, पर यहाँ पर भी अगर आप आपके पास आधार कार्ड है और आपके आधार कार्ड में सही एड्रेस है तो यहाँ पर आप आधार कार्ड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। और फिर यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ एंटर करना होता है, तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिलते हैं। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। फिलहाल मैं अभी यहाँ पर इस ऑप्शन के अंदर भी आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेता हूँ। और फिर यहाँ पर अगर आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपके सामने आपको एक डिक्लेरेशन का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। सिंपली आपको यहाँ से सिलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और उसके बाद यहाँ पर आपको हिम सेल्फ और हर सेल्फ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना होगा। और यहाँ पर आपको नीचे में प्लेस को एंटर कर देना है। फिलहाल मैंने अभी अपनी प्लेस जो है वो एंटर कर दी है। और फिर उसके बाद यहाँ पर आपसे आपकी फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करने के लिए कहा जाता है। तो सिंपली यहाँ पर आपको अपनी फोटो को अपलोड करने के लिए एक प्लस का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। इस प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आपको अपनी फ़ोटो को अपलोड कर देना होगा। गैलरी वाले ऑप्शन में से अपनी फ़ोटो को सिंपली यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है। मैं एक बार आपको करके भी दिखा देता हूँ। तो अभी आपको यहाँ पर जिस भी पिक को अपने pan card के अंदर अपलोड करना है उस वाली पिक पर सिंपली आपको क्लिक करना होगा। और फिर उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है अपलोड का। सिंपली आपको यहाँ से इस अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और फिर अभी आपके यहाँ पर जो फोटो है वो आपको यहाँ पर साइड में देखने के लिए मिल जाएगी। इसी तरीके से यहाँ पर आपको अपने साइन को भी अपलोड कर लेना है। तो अभी यहाँ पर बारी आती है अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने की, यानी कि जो हमने प्रूफ ऑफ डॉक्यूमेंट सिलेक्ट किए थे उन डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर हमें अपलोड करना होगा। जैसे कि हमने तीनों ही ऑप्शंस के अंदर आधार कार्ड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट किया था, जैसे कि आप यहाँ पर देख भी सकते हो। तो हमें यहाँ पर सिर्फ सिर्फ अपने आधार कार्ड की फोटो को यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो उसके लिए यहाँ पर हम सिंपली प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सिंपली हम अपने आधार कार्ड वाले पीडीएफ को यहाँ से सिंपली सिलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ से सिंपली इन सभी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद आपको नीचे से सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और फिर यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड की जो फर्स्ट एट डिजिट्स थी वो यहाँ पर आपको एंटर कर देनी है। और यहाँ पर अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहाँ पर जो आपका पूरा फॉर्म है वो देखने के लिए मिल जाएगा। आपको अपनी सभी डिटेल्स को एक बार चेकआउट कर लेना है और यहाँ से सिंपली आपको नीचे से प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और फिर यहाँ पर अब हमें पेमेंट करनी होती है, तो यहाँ पर हम simply online payment through Paytm वाले ऑप्शन को सिंपली सिलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ से नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर हमें सबसे पहले तो दिखा दिया जाएगा कि हमें यहाँ पर कितने रुपए की पेमेंट करनी है और यहाँ पर कितने रुपए का चार्ज किस किस चीज़ का लग रहा है वो भी यहाँ पर हमें देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपली हमें नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर हमें टर्म्स ऑफ सर्विसेज को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना है और उसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर हमें पे कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और फिर यहाँ पर आप पेटीएम गेटवे की मदद से एक सौ छह रुपये की और फिर यहाँ पर आप पेटीएम गेटवे की मदद से एक सौ सात रुपये की पेमेंट को कंप्लीट कर दीजिएगा। और उसके बाद जैसे ही आप पेमेंट को कंप्लीट कर देते हो तो यहाँ पर आपके सामने पेमेंट रिसीप्ट आपको देखने के लिए मिल जाएगी। सिंपली आपको नीचे से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और फिर यहाँ पर हमारे सामने आधार ऑथेंटिकेशन का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ से आपको सिंपली नीचे से टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना है। तो यहाँ पर अब हमें सबसे पहले टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना होगा। यहाँ पर टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर हमें सिंपली ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और फिर यहाँ पर हमें ओटीपी ऑथेंटिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और फिर यहाँ पर आपके जो आधार कार्ड है उसमें जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी शेयर किया गया होगा।
उस ओटीपी को यहाँ पर आपको एंटर करके नीचे से सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा कंटिन्यू विद ई साइन का। सिंपली आपको यहाँ से इस कंटिन्यू विद ई साइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आपको सबसे पहले ऊपर से टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट कर लेना होगा और यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड नंबर को एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर फिर आपको सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपकी जो आधार कार्ड में नंबर रजिस्टर्ड है उस नंबर पर एक ओटीपी शेयर किया जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करने के बाद आपको सिंपली वेरीफाई ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और फिर दोस्तों जो आपकी एप्लीकेशन है वो सिंपली यहाँ पर सबमिट हो जाती है और यहाँ पर आपको एक एक्नॉलेजमेंट भी देखने के लिए मिल जाती है। अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको एक एक्नॉलेजमेंट भी देखने के लिए मिल गई है। इस एक्नॉलेजमेंट के अंदर डिफॉल्ट पासवर्ड लगाया जाता है जो कि आपकी डेट ऑफ बर्थ रहती है, जो कि आपको D D M M Y Y के फॉर्मेट में एंटर करनी होती है। जब आप इस पासवर्ड को एंटर करोगे तो जो आपका एक्नॉलेजमेंट है वो सिंपली ओपन हो जाएगी। अगर आप इस एक्नॉलेजमेंट को डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको डाउनलोड पीडीएफ का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। सिंपली आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और यहाँ से सिंपली इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर। और फिर यहाँ पर अभी आपने जो फॉर्म फिल किया था वही सेम फॉर्म आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा एक्नॉलेजमेंट के फॉर्मेट में। आप सिंपली इस एक्नॉलेजमेंट को सेव करके रख सकते हो अपने फ्यूचर रेफरेंसेस के लिए। बाकी देखिए दोस्तों, आपका जो pan card है वो यहाँ पर आपको सात से दस दिन के अंदर आपको बना के दे दिया जाएगा डिजिटली, और बाकी दस से पंद्रह दिन के अंदर आपके घर पे आपका जो pan card है वो किसी भी कुरियर कंपनी की तरफ से आपको डिलीवर कर दिया जाएगा। और दोस्तों अगर आप यहाँ पर अपने pan card के स्टेटस को ट्रैक करना चाहते हो तो उसके लिए यहाँ पर आपको NSDL pan card apply फिर से गूगल पर सर्च करना होगा और उसके बाद यहाँ पर आपके सामने एनएसडीएल की एक ऑफिशियल वेबसाइट देखने के लिए मिलती है। इस वेबसाइट को आपको फिर से यहाँ पर ओपन कर लेना होगा और इस बार यहाँ पर आपको ऊपर में एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है no status of PAN application. Simply आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा जूम इन करोगे तो यहाँ पर आपके सामने एक आपको ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा एप्लीकेशन टाइप का। सिंपली यहाँ पर इस सिलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आपको पैन न्यू चेंज रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपसे एक्नॉलेजमेंट नंबर मांगा जाता है। अब ये जो एक्नॉलेजमेंट नंबर है दोस्तों, ये आपको आपके रजिस्टर्ड मेल आईडी या फिर आपके रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर पर आपको दोनों पर ही देखने के लिए मिल गया होगा। मैं एक बार आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ पर हमने अपनी जो मेल आईडी एप्लीकेशन है वो यहाँ पर सिंपली ओपन कर ली है और यहाँ पर हमें एक pan card की तरफ से मेल भी रिसीव हो गई है। अगर हम इस मेल को ओपन करेंगे तो यहाँ पर हमें सबसे ऊपर में ही एप्लीकेशन नंबर देखने के लिए मिल जाएगा। इसी एप्लीकेशन नंबर की मदद से हम अपने pan card के स्टेटस को फ्यूचर में ट्रैक कर सकते हैं। सिंपली यहाँ पर अभी हम इस एक्नॉलेजमेंट नंबर को सिंपली कॉपी कर लेते हैं। यहाँ पर कॉपी हमने सिंपली अपने एक्नॉलेजमेंट नंबर को कर लिया है। उसके बाद हम फिर से क्रोम ब्राउजर के अंदर आने के बाद इस एक्नॉलेजमेंट नंबर को सिंपली यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। फिर यहाँ पर हमसे एक कैप्चा को यहाँ पर इस वाले कैप्चा को इस वाले बॉक्स के अंदर एंटर करने के लिए कहा जाता है। और फिर दोस्तों यहाँ पर आप नीचे से सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपने pan card के स्टेटस को ट्रैक कर सकते हो। बाकी जो आपका pan card है वो सात से दस दिन के अंदर आपको ऑनलाइन देखने के लिए मिल जाएगा और 10 से 15 दिन के अंदर आपके घर पे आपको डिलीवर कर दिया जाएगा।
तो देखिए दोस्तों, बस इतना आसान था एक न्यू pan card के लिए अप्लाई करना। अभी आपका जो pan card है वो आपको यहाँ पर 10 से 15 दिन के अंदर आपके घर पे पीवीसी कार्ड फॉर्मेट में आपको डिलीवर्ड कर दिया जाएगा और सात दिन के अंदर ही आपके मेल आईडी पर आपको ये आपका pan card रिसीव हो जाएगा डिजिटली फॉर्मेट में। तो बाकी दोस्तों बस वीडियो के अंदर इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड अगर आप इस चैनल पर नए हैं और इसी तरीके की मज़ेदार वीडियोस को देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद एंड वंदे मातरम।